तो भाई वो सारे बच्चे जो क्लास टेंथ कंप्लीट करके class 11th में एंटर कर रहे हैं और जो इंडिया के टॉप मेडिकल कॉलेजेस या फिर टॉप आईआईटीज में जाना चाहते हैं, जो बच्चे अपने JEE main से एडवांस या फिर NEET का एग्जाम 2025 में देने वाले हैं, उन सभी के मन में एक बहुत बड़ा डाउट है और ये बहुत क्रूशियल चीज़ है यार ये डिसाइड करना। यहाँ पे अगर हमने गलत डिसीजन ले लिया ना तो हमारे दो साल पढ़ाई करना बहुत मुश्किल हो जाता है। सर हम एक Regular School में पढ़ाई करें जिस तरह से हम क्लास टेंथ में करते थे, जहाँ पे हर रोज स्कूल जाना होता है, है ना, वहाँ पे स्कूल टीचर हमें पढ़ाते हैं जो भी पढ़ाते हैं, और फिर हमें बहुत सारा होमवर्क देते हैं जो हम दिन भर करते रहते हैं, दिन भर करते रहते हैं, है ना। या फिर एक Dummy School में चले जाए सर। Dummy School मतलब क्या होता है, जहां पर तुम्हें जाना अनिवार्य नहीं होता, तुम्हारी अटेंडेंस लगती रहती है, है ना। इस तरह का सिस्टम चलता है देश में, लगभग हर जगह होता है, हर गांव हर शहर में इस तरह के विद्यालय पाए जाते हैं, सभी को पता है इस बारे में, अनऑफिशियली चल रहा है। तो सर क्या हम इस तरह के स्कूल में जाएं? वहां पर होता क्या है, वो बच्चे अपनी पढ़ाई कोचिंग्स में कर रहे होते हैं, NEET या JEE की कोचिंग ज्वाइन कर रहे होते हैं, वहां पर उनकी सारी पढ़ाई हो रही होती है, है ना, और उसके साथ स्कूल की तैयारी भी हो ही जाती है ना। मतलब जो तीन सब्जेक्ट होते हैं तुम्हारे, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स या फिजिक्स केमिस्ट्री बायो, उनकी तैयारी तो हो ही जाती है। बाकी एक आध महीने में कर लेते हैं, इंग्लिश हिंदी वगैरह जो होते हैं वो सब्जेक्ट हो जाते हैं, उसमें दिक्कत नहीं होती। तो सर क्या हमें Dummy School ज्वाइन करना चाहिए? क्योंकि Dummy School ज्वाइन करने से सर हमें फिर हमारा सारा का सारा समय हमारी प्रिपरेशन के लिए मिलेगा, है ना। कोचिंग जाएंगे अपना, कोचिंग का होमवर्क करेंगे आके, है ना, अच्छे से यूटिलाइजेशन कर पाएंगे। पर फिर उसमें एक डाउट आता है यार कि सर कहीं हमारे ट्वेल्थ बोर्ड खराब ना हो जाए, कहीं ऐसा ना हो हम ट्वेल्थ बोर्ड में फेल हो जाए, पेरेंट्स को भी इस तरह के डाउट आते हैं, या फिर परसेंटेज कम ना रह जाए। और अगर मान लो बिल्कुल Regular School ज्वाइन कर लेते हैं तो सर फिर हम पढ़ाई कब करेंगे अपनी कोचिंग की? सुबह छः से सात घंटे मान लो स्कूल गए, उसके बाद स्कूल वालों ने चार पाँच घंटे को होमवर्क दे दिया, फिर चार घंटे कोचिंग जाना है, भाई कब पढ़ाई करेंगे, सोएंगे कब, खाएंगे कब, समय ही नहीं मिलेगा, है ना। तो भाई क्या करा जाए ऐसे में ना। तो चलो यार समझते हैं पहले ना। देखो यहाँ पे आंसर ना हर बच्चे के लिए एक नहीं हो सकता, ये तो पता ही है यार, हर चीज़ का आंसर भाई कंडीशनल होता है, डिपेंड करता है। तो मैं तुम्हें कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ जिस बेसिस पे तुम खुद डिसाइड कर सकते हो कि तुम्हारे लिए क्या सही होगा और क्या नहीं होगा। सबसे पहली चीज़ है ना यार, कक्षा दसवीं में तुम्हारे कितने परसेंटेज आए थे ना, क्या परसेंटेज थे भाई? देखो सीधी सी बात है, मैं मान के चलता हूँ मिनिमम नाइन्टी परसेंट होने चाहिए यार। मतलब मतलब समझ रहे हो ना, टेंथ क्लास मतलब पंद्रह बीस दिन एक महीने में तुम्हारी टेंथ क्लास की तैयारी हो जाती है। मतलब सच्चाई बोलो अगर तुम ढंग से पढ़ाई करो, दिस इज मतलब मोर देन इनफ। और नाइन्टी परसेंट नंबर बहुत आराम से आ जाते हैं, बहुत आस, आ, आसानी से आ जाते हैं। मैं मान के चल रहा हूँ जितने भी बच्चे देख रहे हैं उनके नाइन्टी परसेंट नंबर रहे होंगे। तो अगर नाइन्टी परसेंट नंबर आ गए हैं यार तो यार गुड टू गो। मतलब तुम्हें स्कूल के एग्जाम निकालना आता है। स्कूल के एग्जाम में तुम्हें भी पता है यार, हर साल का पेपर सभी को पता होता है, चाहे क्लास टेंथ हो चाहे ट्वेल्थ हो यार, वही सेम चीज़ें बार बार रिपीट होती है, सेम टाइप के प्रॉब्लम आते हैं, एनसीईआरटी पढ़नी होती है, उसको जाके शब्दों में लिख देना होता है, तुम्हारे नंबर आ जाते हैं। मतलब यही कहानी यार, है ना, कोई बड़ी चीज़ नहीं होती। तो अगर तुम्हारे नाइन्टी परसेंट से ऊपर नंबर आए मतलब फिर तुम्हें अपने स्कूल एग्जाम की तैयारी के लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है, तुम टेंथ में भी अच्छा स्कोर कर पाओगे।
ठीक है। अगली चीज है ना, तो मतलब फिर तुम्हें Regular School में जाने की आवश्यकता नहीं है। पर वो बच्चे जिनके लिए भाई टेंथ में ही नंबर लाना मुश्किल हो गए, सेवेंटी सिक्सटी एटी परसेंट आए भाई, है ना, मतलब उनको स्कूल एग्जाम से ही डर लग रहा है, तो यार फिर ऐसे में मैं कहूँगा यार कि तुम्हें स्कूल नहीं छोड़ना चाहिए, है ना, तुम्हें अपने स्कूल से अटेंड करते रहना चाहिए, एक Regular School में तुम्हें पढ़ना चाहिए। अगली चीज़, अगर तुम स्कूल जा रहे हो नहीं जा रहे, क्या तुमने NEET या JEE की कोई प्रॉपर कोचिंग ज्वाइन करी है, चाहे ऑफलाइन कोचिंग ज्वाइन करी हो चाहे ऑनलाइन कोचिंग ज्वाइन करी हो, क्योंकि ये बहुत जरूरी है। ऐसा मत करना कि तुमने Dummy School ले लिया और तुम कोचिंग भी नहीं जा रहे, तुम कह रहे हो कि मैं पूरा खुद सेल्फ स्टडी करने वाला हूँ। भाई असंभव नहीं है, पर नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल ही हो जाता है, बहुत मुश्किल होता है दो साल खुद से पढ़ाई करना, सेल्फ डिसिप्लिन रहना, सेल्फ मोटिवेटेड रहना और बिना गाइडेंस के प्रिपरेशन करना। तो यार अगर तुम Dummy School जा रहे हो तो मेक श्योर कि तुमने एक अच्छी कोचिंग जरूर ज्वाइन कर रखी हो, चाहे वो ऑफलाइन हो चाहे ऑनलाइन, चाहे ऑनलाइन हो। तुम उन टीचर्स के गाइडेंस में पढ़ रहे हो जो हर साल कंसिस्टेंटली इंडिया के बेस्ट रिजल्ट्स दे रहे हैं। This is very important, है ना। अगर तुम कोई कोचिंग ज्वाइन नहीं कर रहे हो भाई, फिर तो तुम एक Regular School में जाओ, this is highly recommended for you, है ना। अगली बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है डिसिप्लिन। यार क्या तुम सेल्फ डिसिप्लिन्ड हो, क्या तुम सेल्फ मोटिवेटेड हो? क्योंकि क्या होता है, एक चीज देखी गई है ना, देखो जो बच्चे बहुत ज्यादा सीरियस होते हैं, बहुत ज्यादा सीरियस होते हैं यार, उनके लिए तो भाई कोई दिक्कत वाली बात नहीं, तुम Dummy School ज्वाइन कर लो, वो अपनी पूरी पढ़ाई करते हैं, वो रोज सुबह भाई Dummy School ज्वाइन करने के बाद भी उनको स्कूल नहीं जाना होता, वो रोज सुबह छः बजे उठ जाते हैं, अपनी चार पाँच घंटे कोचिंग करते हैं और बाकी टाइम अपनी पढ़ाई करते रहते हैं। तो ऐसे बच्चों, यही वो बच्चे होते हैं जो इंडिया की फिर टॉप रैंक सिक्योर करते हैं ना। पर बहुत सारे बच्चों के साथ क्या होता है, वो उतने ज़्यादा मोटिवेटेड नहीं होते, या फिर स्टार्टिंग की जब पढ़ाई होती है ना, जब चालू होती है क्लास इलेवन, तो स्टार्टिंग के एक दो महीने बहुत मोटिवेटेड रहते हैं, फिर धीरे धीरे उनका मोटिवेशन ना डाउन होने लगता है। होता क्या है, उन्होंने Dummy School ज्वाइन कर लिया, मैं बता रहा हूँ जो चीज़ें मैंने इतने पिछले दस सालों में देखी हुई है ना, तो वो करते क्या है, Dummy School भी ज्वाइन कर लिया उन्होंने, कोचिंग है उनकी, पर अब वो सुबह छः बजे उठने की जगह आराम से दस ग्यारह बारह बजे उठते हैं, है ना। रोज आठ नौ घंटे सो रहे होते हैं, फिर आराम से उठते हैं, फिर ब्रश ब्रश चल रहा है उनका, दो तीन घंटे ये सब चीज़ चल रही है, फिर भाई कोचिंग का टाइम हो जाता है, फिर कोचिंग जाते हैं, फिर वापस आते हैं, फिर खाना वाना खाते हैं, फिर टीवी भी देख रहे हैं, और फिर दो तीन घंटे पढ़ाई करते हैं, फिर रात के दो तीन बजे सो रहे हैं। तो वहाँ फिर दिक्कत हो जाती है। फिर तुम क्या कर रहे हो, तुमने जो स्कूल से जो तुमने समय बचाया उसको तुमने अपनी कोचिंग की पढ़ाई करने में यूज नहीं करा, तुमने उसको अपनी कॉम्पिटिशन की तैयारी करने में यूज नहीं करा, उल्टा तुम लेजी हो गए, तुम आलसी हो गए उल्टा। तो वहां पे उल्टा फिर नेगेटिव इफेक्ट हो जाता है, तुम्हारी कोचिंग की पढ़ाई भी नहीं हो रही, तुम्हारी स्कूल का भी छूटा जा रहा है। तो अगर ऐसी सिचुएशन आ रही है भाई उन बच्चों के लिए तो मैं कहूंगा भाई फिर तो तुम एक Regular School में जाओ, है ना। तो अगर तुम ये ध्यान रखना, तुम Dummy School जा रहे हो तो तुम्हारा खुद का सेल्फ मोटिवेटेड होना बहुत जरूरी है। मतलब तुम्हें छह से आठ घंटे सोना है, छह घंटे से कम भी नहीं सोना, आठ घंटे से ज्यादा भी नहीं सोना, वेरी इंपॉर्टेंट। समय बर्बाद नहीं करना यार। सुबह उठने के बाद पांच मिनट के अंदर, पांच से दस मिनट के अंदर तुम्हें पढ़ने बैठ जाना होता है। कई लोगों को मैंने देखा है कि यार सर सुबह उठने के बाद एक डेढ़ घंटा तो लगता है पढ़ने बैठने में। नहीं भाई, तरीका होता है, बिस्तर होता है आपका, बिस्तर के बाजू में टेबल होती है, आप सुबह उठते हो, ऐसे उठते हो, कुर्सी पे बैठते हो, किताब खोलते हो, पढ़ने बैठते हो पांच मिनट के अंदर। उसके बाद फिर कुछ और है, फ्रेश व्रेश होना, उसके बाद चालू होती है वो सारी कहानी, दूध पीना, ये पीना, वो सब टेबल पे ही हो जाता है, स्टडी टेबल पे। कुछ लोग होते हैं बिल्कुल आराम से उनकी कहानी चल रही होती है, ये नहीं करना।
बिस्तर से उठे पांच मिनट पढ़ने बैठ गए, बिस्तर से उठे तुरंत टेबल पे, उठते ही टेबल पे कुर्सी बैठे, बुक खुली, बुक पहले से तैयार रहती है कि सुबह उठ के अपन क्या पढ़ाई करने वाले हैं, है ना। हर मिनट हमको यूटिलाइज करना होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है यार। अगली चीज है देखो, इन दोनों के बीच में भी एक चीज एग्जिस्ट करती है जो बेस्ट सिस्टम होता है, जो मैक्सिमम स्टूडेंट के लिए मैं बेस्ट बोलूंगा ना, जो होता है स्कूल विद रिलैक्सेशन, है ना। ये सबसे अच्छी चीज है, मैं बताऊंगा। देखो क्या होता है, जो बच्चा बहुत ही ज्यादा डिसिप्लिन वाला है, जो टॉपर वॉपर टाइप है, तो यार उसके लिए तो Dummy School भाई चल जाता है ना, तो वो वो कर लेता है, मैनेज कर लेता है। और जो बच्चा यार बिल्कुल भी पढ़ाई वढ़ाई नहीं कर रहा, उसके मम्मी पापा को जबरदस्ती फोर्स करना पड़ रहा है कि भाई तू जाके NEET कर, JEE कर, उसको उनको ध्यान रखना पड़ रहा है, तो भाई ऐसे बच्चे के लिए तो एक प्रॉपर, जैसे तुम टेंथ क्लास तक के स्कूल में गए ना, वैसे ही एक स्ट्रिक्ट से स्कूल में जाओ, छः घंटा तुम्हें वहाँ पढ़ाएंगे, फिर आठ दस घंटे का होमवर्क देंगे, वही तुम उसमें ही रहो, है ना। तो भाई उनके लिए कॉम्पिटिशन देखो सच्चाई थोड़ा मुश्किल भी है, मतलब कॉम्पिटिशन इतने आसानी से नहीं होता है ना। अगर तुम खुद से मोटिवेटेड नहीं हो, खुद से तुम्हारे अंदर एक आग नहीं जल रही है कि मुझे कुछ भी करके इंडिया के बेस्ट कॉलेजेस में जाना है, मुझे डॉक्टर बनना है, आईआईटीएन बनना है ना, तुम्हारे अंदर अगर खुद की आग नहीं है ना, तो कॉम्पिटिशन नहीं होने वाला। तुम स्कूल पे ही फोकस करो, मतलब ये सच्चाई है, मतलब सुनने में थोड़ा कड़वा लगेगा पर ये सच्चाई है यार, है ना। पर मैक्सिमम बच्चे ये वाली कैटेगरी के नहीं होते, मैक्सिमम बच्चे बीच में लाई कर रहे होते हैं यार, है ना। उनका दिमाग क्या होता है, वो बनना तो चाहते हैं, वो खुद से चाहते हैं कि वो डॉक्टर बने, खुद से चाहते हैं वो इंजीनियर बने, वो चाहते हैं कि वो रोज पढ़ाई करें, वो चाहते हैं रोज बारह घंटे उनकी पढ़ाई हो, पर कभी कभी बहक भी जाते हैं, है ना, कभी कभी आलस भी आ जाता है, कभी कभी मन भी नहीं करता, तो बीच में चलो तो नाइन्टी परसेंट बच्चे इसी कैटेगरी में होते हैं। तो उन लोगों के लिए जो बेस्ट सिस्टम होता है ना, वो है स्कूल विद रिलैक्सेशन, है ना। तो क्या होता है, बहुत सारे स्कूल्स क्या होते करते हैं कि वहां पर तुम्हें या तो हफ्ते में एक दो दिन जाना होता है ना, तुम पता करो कि हर शहर में तुम्हें मिल जाएंगे ना, रेगुलर नहीं जाना होता है ना, हफ्ते में एक दो दिन जाता होता है, तुम स्कूल स्कूल का भी अपना पढ़ लेते हो, टेस्ट वेस्ट भी दे लेते हो, है ना, वो सब करके आ जाते हो। या फिर क्या करते हैं, कुछ ऐसे भी स्कूल होते हैं वहाँ पे तुम्हें जाना तो रहता है रेगुलर, पर वो क्या करते हैं, वो अगर देखते हैं कि बच्चा सिंसियर है, स्टार्टिंग के तुम एक दो टेस्ट में अच्छा परफॉर्म कर रहे हो, तो वो क्या करते हैं कि जो तुम्हारी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स की क्लास या फिजिक्स केमिस्ट्री बायो की क्लास है, उस समय वो तुम्हें अलाउ कर देते हैं, उस वक्त वो तुम्हें अलाउ कर देते हैं कि यार तुम्हें इस क्लास में बैठ के पढ़ने की जरूरत नहीं, क्योंकि तुम खुद एक सिंसियर बच्चे हो, तुम IIT NEET निकालोगे, तुम Class 12th में अच्छे नंबर लेके आओगे, हमारे स्कूल का भी नाम रोशन करोगे। तो वो तुम्हें एक अलग खाली से क्लासरूम प्रोवाइड कर देते हैं कि यार तुम वहां पे जाके अपनी पढ़ाई कर सकते हो। तो तुम्हें स्कूल जाना होता है, पर उस दौरान तुम बैठ के अपनी कोचिंग का होमवर्क, शीट्स, मॉड्यूल जो भी है उनको सॉल्व कर सकते हो, एससी वर्मा कर सकते हो, एनसीईआरटी पढ़ सकते हो, जो भी तुम्हें खुद से करना है, मतलब वो तुम्हें ये करना अलाउ कर देते हैं। तो ये बहुत अच्छी चीज़ हो जाती है, क्योंकि अब तुम स्कूल में बैठ के क्या करो, पढ़ाई करोगे तुम, है ना, और तुम्हारा समय भी बर्बाद नहीं हो रहा है ना। तो दिस इज बेस्ट. तो मैं जितने भी भाई एस्पायरेंट हैं जो खुद से मोटिवेटेड है, खुद से चाहते हैं कि अच्छे एक मेडिकल कॉलेज में या एक अच्छी इंजीनियरिंग कॉलेज में जाए, तो उन सभी से कहूँगा यार कि बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट स्कूल ज्वाइन मत करना। कई बच्चों का ये होता है कि सर हम बचपन से इस स्कूल में पढ़ रहे हैं, सर ये बहुत नामी स्कूल है। भाई तुम्हें क्या करना नामी स्कूल का, भाई तुम्हें क्या करना नामी स्कूल का, तुम्हें तो एक अच्छे टॉप कॉलेज में जाना है ना, वहां पर उससे ज़्यादा नाम नहीं होता, करियर तुम्हारा उससे बनने वाला है। तो इस मोह को त्यागो, दोस्ती को त्यागो, कुछ साल जो स्कूल के मजे हैं, दो साल तुम्हें चीजों को त्याग करना पड़ेगा और एक ऐसे स्कूल को ढूंढ के जाओ जहां पे तुम्हें रिलैक्स्ड एटमॉस्फेयर मिल रहा है, जहां पे तुम्हें घर पे जाने के बाद पाँच छह घंटे का होमवर्क नहीं देते। कई जगह क्या होता है, बहुत स्ट्रिक्ट स्कूल में इंडीड स्कूल की टीचर्स चिढ़ रहे होते हैं, अगर उनको पता चल जाए तुमने कोचिंग ज्वाइन करी है तो तुम्हें उल्टा बार बार तुम्हारी कॉपी खुलवा के देखते हैं कि तुम क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो, तुम्हें उल्टा परेशान कर देते हैं। भाई ऐसे में तुम्हारी पढ़ाई नहीं हो सकती, क्योंकि पढ़ाई करने के लिए एक रिलैक्स्ड माइंड चाहिए, एक फ्री माइंड चाहिए। अगर तुम कहीं स्कूल में जा रहे हो तो तुम्हें चाहिए वो स्कूल के टीचर्स भी तुम्हें सपोर्ट कर रहे हैं, वो तुमको डिमोटिवेट ना करें, वो उल्टा तुम्हें मोटिवेट करें, वो चाहें कि तुम एक अच्छे डॉक्टर या इंजीनियर बनो, यार उनके स्कूल का भी नाम रोशन होता है। ऐसे भी बहुत सारे स्कूल्स होते हैं। तो एक रिलैक्स्ड स्कूल ढूंढो, और अगर तुम बहुत ज्यादा सिंसियर हो you can go for dummy school as well. I think इस वीडियो से देख के तुमको बहुत ज्यादा क्लैरिटी आई होगी, और मैं रिकमेंड करूंगा यार, अगर तुम्हें लगता है तुम्हारा कोई भी छोटा भाई बहन या दोस्त वगैरह जो इस तरह की कंफ्यूजन में है, या फिर तुम्हारे मम्मी पापा नहीं मान रहे हैं, तुम चाह रहे हो, तो यार उनको ये वीडियो दिखाओ, उनको चीज़ें समझ में आएंगी। उसके अलावा मैं बता देता हूँ, अगर तुम में से कोई डिसाइड करता है जो बच्चा कि वो kota के बेस्ट टीचर से पढ़ना चाहता है, है ना, जो टीचर्स हर साल इंडिया की बेस्ट रैंक्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, जो चाहता है कि वो फिजिक्स मुझसे पढ़े, तो मैंने NEET और JEE दोनों में न्यू बैचेस आ रहे हैं, मैं उनके बारे में बता देता हूँ, है ना, दो मिनट में। तो देखो ये NEET 2022 का मेरा रिजल्ट है, है ना। जो बच्चे एक साल या दो साल एक्सक्लूसिवली मुझसे unacademy पे पढ़े थे, NEET में four students secured 180 out of 180 with Om Prabhu securing all India 44 rank and right now studying in AIIMS Delhi. Around 45 students 160 plus marks लेके आए थे। ये एक सिंगल बैच का रिजल्ट है ना, NEET 2022 है ना। तो जो भी बच्चे चाहते हैं NEET 2025 में इस तरह का रिजल्ट प्रोड्यूस कर पाए, हमारी टीम का नया बैच आ रहा है। ये वो टीम है जो पिछले दो साल से unacademy पे लगातार बैचेस लेके आ रही है और इंडिया के टॉप रैंक्स प्रोड्यूस कर रही है। और पिछले कुछ हम हम में से कुछ टीचर पिछले दस साल से, कुछ टीचर पिछले बीस साल से kota में पढ़ा रहे हैं और kota के टॉप टीचर्स हैं ना, ठीक है। तो देखो एंथूज बैच आ रहा है NEET 2024 वालों के लिए, नर्चर बैच आ रहा है NEET 2025 वालों के लिए ना, ठीक है। अगर तुम डिटेल में टीचर्स के बारे में जानना चाहते हो तो मैं भी एंड में तो मैं अपना नंबर भी दे दूंगा, है ना, तुम मुझे सीधा कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो इसका देखो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, यहाँ पे तुम्हें जो भी बैच ज्वाइन करना है उसका क्यूआर कोड यूज करके तुम बैच को ज्वाइन कर सकते हो ना। स्टोर का सब्सक्रिप्शन लोगे तो वो सस्ता होता है, उसमें तुम्हें एक ही बैच का एक्सेस मिलता है। प्लस का सब्सक्रिप्शन रिकमेंडेड है, उससे तुम्हें पूरे प्लेटफॉर्म का हंड्रेड परसेंट एक्सेस मिलता है ना। और सब्सक्रिप्शन लेते वक्त तुम फिजिक्स लाइव कोड यूज कर सकते हो, इससे तुम्हें एक्स्ट्रा टेन परसेंट या ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिल जाएगा, है ना। This is my referral code, और तुम मेरे गाइडेंस में आ जाओगे ना, तुम्हारी पूरी प्रिपरेशन मेरे गाइडेंस में होगी ना। तो ये ज्वाइन कर सकते हो, इसकी लिंक्स वगैरह मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल ही दूंगा। इसके साथ साथ देख लो, जो बच्चे JEE की तैयारी करना चाहते हैं ना, ये unacademy का अभी जनवरी मंथ में जो JEE मेन हुआ था उसका रिजल्ट है, और ये लास्ट ईयर का एडवांस का रिजल्ट है। अगर तुम चाहते हो कि तुम भी ऐसा रिजल्ट प्रोड्यूस करना चाहते हो तो हमारा नया बैच आ रहा है अगेन kota के बेस्ट टीचर्स के साथ jee advanced 2025 के लिए ना, ठीक है। तो इसके भाई देखो ये है, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, अगेन तुम क्यूआर कोड स्कैन करके एनरोल कर सकते हो ना। class 11th के बच्चों के लिए, है ना, ट्वेल्थ के बच्चों के लिए, ट्वेल्थ के बच्चों के लिए और ड्रॉपर सभी का है। ये प्राइस लिखी हुई है। अगर अगेन स्टोर का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो एक बैच का एक्सेस मिलेगा, रिकमेंडेड है प्लस का सब्सक्रिप्शन लो, है ना, ठीक है। इसके अलावा मैं डिस्क्रिप्शन में डिटेल डाल दूंगा और मैं अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी दे देता हूँ। अगर किसी को बैच से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है, you can directly message में ऑन व्हाट्सएप, है ना, कॉल नहीं कर पाओगे पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, है ना। तो this is my number.
है ना। तो मैं ऑन द स्पॉट तो रिप्लाई नहीं कर पाता, बट जनरली दिन में एक या दो बार मैसेज देख लेता हूँ। तो this is my WhatsApp number 7042223369, है ना। इस पर तुम मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो, तुम्हारी कोई भी क्वेरी है वैसे रिलेटेड, है ना। चलो भाई बाबा गाइस, है ना, और वीडियो जरूर शेयर करना अगर अच्छा लगा हो और तुम्हें लगता है कि इससे तुम्हारे किसी दोस्त की हेल्प हो सकती है।